अज्जेक्शन होगे, 6 जनवरी को जब MCD में मेयर और डिप्टी बेयर के चुनाव की पिर्किरिया चल लगी थी, तो अचानक एक बात सामने आ जाती है कि कॉंग्रेस के सभी निगम पार्षट वाक आउट कर गए, वाक आउट करने की जो बात सामने आई, वाक आउट तक तो समझ में आती है, लेकिन शाम को ही पता चलता है कि कॉंग्रेस की एक निगम पार्षटा जो के ओखला से है, नाजिया दानेश उनको हज कमेटी का मेंबर बना दिया जाता है, अजिया जी मैं आपसे कहना चाहता हूँ, किसी भी स्टेट में कोई भी कमेटी या कोई भी मेंबर या चेर्मेन, वहाँ की चुनीवी सरकारे बनाती हैं, ना के गवर्नर और लेफ्टी गवर्नर बनाते हैं, लेप्रियंड गवरनर यह गवरनर नहीं बनाते वहां की चुनी सरकारे बनाती है जंता सरकारों को स्लीए चुनती है चलिए इन्होंने मेंबर बना दिया समझ में आया क्यों एक तो इन्होंने गैर कानूनी काम करा हाज ect में जो हाज ect 2002 है उसमें साफ तोर पर ये लिखा हुआ है कि निगम पार्षट की मेंबर के तोर पर मुस्लिम निगम पार्षट की नियुक्ती तो हो सकती है लेकिन ये जो मौतरमा थी अभी तो इन्होंने शपत भी नहीं ली ती ज़ते कि इन्होंने शपत नहीं ली ये मेंबर कैसे बन गई हज कमेटी की सबसे बड़े अफसूस की बात कि ये इतना है और कानूनी काम कि शपत लिए बगर ही LG साब ने उनको हज कमेटी का मेंबर बना दिया और दूसरी बात अभी तर हमारे हिंदुस्तान में दिल्ली को जो हो रा दिल्ली में दिल्ली को छोड़कर हिंदुस्तान के किसी भी स्टेट में महला को हज कमेटी का चेर्में नहीं बनाया जाता है क्योंकि ये एक धार्मी कमेटी है हज यात्रा एक बहुत मैकूर यात्रा है जो मुसल्मान पर जिंदगी में एक बार ही फर्द होती है एमशली पर चर्चा नहीं करा रहा हूं पहले पढ़ लीज़े इसमें लिखा डिस्केशन और अनकस्टिक्यूस्टनल जैकि इनको दे तकलिफ होनी होनी है क्योंकि इन लोगो इस तरह के गहर कानूनी काम सुप्रिम कोड को यह नहीं मांदे इनको तो तकलिफ होगी इन चीज़ों ले पीच में उस्प्रा की वाज़ा तो डालेंगे ही तो अध्यक जी मैं कहना चाहरा था वो भी तो हैलिन क्या है इसका सब्जेक्त है हैलिन क्या है और उसमें भी एक महला को चैर्मेन बनाने की कोशिश कर रहे है जबकि हमारे इसलाम धरम में कोई भी सफर जो के जिसमें मुसाफिराद्मी हो जाता है कोई भी महला बगर महरम के नहीं कर सकती अगर हमारे दिली के हज़ियात्रियों को साथी आरब में कोई उपर वाला न करे कोई समस्या पेश आ जाती है तो अगर ये महला को चैर्मेन बनाएंगे तो वह मगर महरम के कैसे साथी आरब जाएगी अब ये कंकुलूट कर रहा हूँ अज्जेक जी ये कहना चाहते है ये कह रहे है और इनके हाका कह रहे है कंगरेश के हमने तो ना बीजेपी को सपोर्ट कर रहे है ना हम आमादमी पार्टी को सपोर्ट कर रहे है मैं इनको बताना चाहता हूँ पिछले से पिछले बार महराष्ट में जब बीजेपी की सरकार नहीं बनना ही थी तो बीजेपी ने सदन में अपना विश्वास बतपारित करने के लिए जब सदन बुलाया तो वहाँ दो जो विदायक थे वो के M.I.M. के थे M.I.M. के विदायकों ने सदन से वाग आउट कर दिया और एक वोट से पीजेपी की सरकार बन गई थी तो अज्यक जी मैं आपके बात्यम से यही कहना चाहता हूँ के इनका जो वाग आउट करना है यह M.C.D. के अंदर यह जो कमेटिया है स्टेंडिंग कमेटियों को बनवाने के लिए वाग आउट कर रहे हैं कांग्रेश वाले और गहर कानूती तरीके से LG साब जिस तरह से हज कमेटी बना रहे हैं दिल्ली के ही मुसल्मान नहीं पूरे हिंदिस्तान के मुसल्मान इसको वरदाश नहीं करेंगे मेरा आपसे अन्रोध है कि आप अपने माद्यम से LG साब को यह जहर कानूनी काम करने से रोकिये आपका द्यान इसी और दिलाना चाहता हूँ के हज कमेटी के मेंबर्स हमेशा शुरू से और आज तक जब से दिल्ली विधान सबा बनी है तो दिल्ली की सरकार ही नाम भेजती आई है और उन्हीं को LG आगे भेजते हैं इस बार जो ये खेल खेला गया है अद्यक्ष महुदे मैं आपका ध्यान दिलाना चाहता हूँ के इस बार जो दिल्ली की सरकार ने जो मुक्हमंत्री जी की तरफ से भेजे गे नाम है उनको हटा करके और नाजिया दानिश मुहम्मद साद और एक और कॉंग्रेस के तीन में के नाम महा रखे गए तो मैं आपके माध्यम से पूछना चाहता हूँ ऐसा कौन सा प्यार आज कॉंग्रेस के साथ उमर गया भारती जनता पारटी के एल जी साहब का के जो तीन मेंबर उनके बनाएगा और जैसा भी मेरे साथी ने आपको बताया के हज में हज एक ऐसी यात खास आपके द्यान में लाना चाहता हूँ अद्यक्ष महद है एक चौदरी मतीन एहमस साथ पूर्व MLA है वो छे बार MLA रहे पांच बार सौरी MLA रहे 21 साल तक कभी आज तक हज कमेटी में वो नहीं गए 22 दिसंबर को वो अचानक हज कमेटी पहुँचते हैं वहां का दोरा करते हैं और दोरा करके पूरा जाच पड़ताल करते हैं कि हज कमेटी में क्या चल रहा है क्या हो रहा है पूरा वीडियो वाइरल होता है और 6 तारिक को जब M.C.D. का इलेक्षन होना था मेयर का तब ही एक लिष्ट आती है जिसमें तीन मेंबर कॉंग्रेस के हज कमेटी में लिए जाते हैं अध्यक्ष महोदे सीधा सीधा पता चलता है कि कॉंग्रेस का चेर्मेन बनाने की कवायद इसलिए होई कि उनसे सौदा हुआ बाकाइदा कि तुम्हें वाकाउट करना है ताके इस्ट बनाए गए ताके एक जो MP है उनको भारती इंता पार्टी का बनाए गया गौतम गंबीर साब को टीन मेंबर कॉंग्रेस के बनाए गए दो MLA मजबूरन आम आदमी पार्टी के इसलिए रखे गए कि दो MLA का रहना जरूरी है और दो MLA ना कॉंग्रेस के पास थे ना भाज पास थे मुस्लिम इसलिए वो दो MLA आम आदमी पार्टी के रखे गए तो मैं तो कहना चाहता हूँ आपके माद्यम से के इस तरह अगर दिल्ली की चुनी होई सरकार के कामों में अरंगे लगाए गए और ये एक ऐसी वो है हज कमेटी के मुसल्मानों को जिस तरह से परतार पिद्च किया जा रहा है कि मतलब अपने मर्जी से किसी को भी मैंबर बनाया जए और महिला को वहाँ चैरमैन बनाया जाए तो इसको मुसल्मान तो बिलकुर बरदाश्त नहीं करेंगे मैं भी जगा जगा जाता हूं हर और ये चर्चा है के एक महिला चैरमैन वहाँ नही बन सकती और कभी नी बन सकती तो अध्यक्ष महुदे आप से दर्खास्त है कि आप इसको संग्यान में लें और इस और ध्यान दें कि इस तरह का जो तरीका अपनाया जा रहा है कि चुनिवी सरकार को दर किनार करके अपनी मर्जी से वहां मेंबर चुनि जा रहे हैं इसको बिलकुल बरदाश्त रही किया जाएगा तो अध्यक्ष महुदे आप से यही कहना चाहता हूँ कि आप अपने संग्यान में लेते हुए इस पर ध्यान दें अध्यक्ष महुदे आपने मुझे इस विशे पर बोलने का मौका दिया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद अध्यक्ष जी जैसा सब लोग जानते हैं कि जब हैल जी साहब एपॉइंट हुए तो हम लोग भी गए इनके जब है उपॉइंट हो तो गए हम लोग दिवा है और फुर दिल्ली को बड़ी उमीद थी के इस बार दिल्ली वालों के लिए काम होगा जो अर्भिन केजी वाल सरकार ने जड़ी लगा रखिय तरक्याती कामों के लिए दिल्ली की जंता के लिए बिजली के उपर, पानी के उपर, सड़क के उपर, सिवर के उपर और जो एजूकेशन में कित्यासिक काम कर रही है तो दिल्ली के लोगों को बहुत उमीद थी लेकिन जब एल जी साब ने गद्दी समाली तो उसके बाद जब अभी आपने देखा होगा अभी माने मुखे मंतरी जी को खुद सारे उधायकों के साथ जो है निकलना पड़ा और मिलने जाने की क्या जरूरा तान पड़ी कि जब दिल्ली के बच्चों की शिक्षा के लिए टीचरों को ट्रेनिंग के लिए फिलने जाने की फाइल तो बार बार अबजेक्शन लगाने आज जो लोग जलबोट के अंदर सारे काम रोकने तो अबजेक्शन लगाने के लिए सारी फाइले वापिस करने के लिए और उसी के तेट जो जितने भी अनकॉस्टिटुशनल फैसले आज दिल्ली के LG ले रहे हैं और दिल्ली उन्हें शायद वो ये भूल गए हैं कि दिल्ली की अवाम और देश की अवाम सब जानती है कि आप जो चुनीवी सरकार के काम रोक रहे हो और चुनीवी सरकार को परेशान कर रहे हो डिली की जंता सब जानती है और कई ना कई अध्यक्ष मोहदें उपर वाला तो है और आज जो अर्विंद केज्रिवाल जी की सरकार यहां चल लेगी और दिल्ली के लोग जिसे मैं समझता हूँ कि इतनी शिद्दत से चाते हैं यही नतीजा था कि पहले दिल्ली में 70 में से 60 सीटे हैं उसके बाद 70 में से 62 सीटे हैं और यही नतीजा है कि MCD के अंडर दिल्ली के लोगों ने दिल भर के महबत दिया अर्विंद केज्रिवाल जी को और पूरा महबत दिया और 6 दिसंबर को 6 जनवरी को जब मेर अलेक्शन होने जा रहे थे उसी दिन अचानक वहां अनकॉस्टिटुशनल तरीके से एक दिन पहल वाइल से वह मानने मुखे मंत्री जी के थू जाते हैं अपाइंड्मेंट के और ईल जी साब का काम है कि मुखे मंत्री और मंत्री मंदल ao पर उटल एडवाइस पर उन्हें काम करते हैं अगर उन्युमें उसमें कोई इतराज हो तो रृस पर लिक्के भेस सकते कि बई लिए में कौन कौन ऐसे काबिल लोग है समाज सेवी लोग है जो लोग की सेवा करना चाहते हैं उनको अपाइंट करना चाहिए था उन्हें ने डारेक्ट बीजेपी के ऑफिस बेरर्स को अपाइंट कर दिया अब यह भी भी बताया के लिस्ट उन्हों ने बीजेपी से कब ही है क्या वो बीजेपी हेड़कौर्टर से या बीजेपी के किसी भी अधिकारी से लिस्ट ले सकते और उसी दिन एक अचानक छे तारिक को एक ओर आते जिसके अंदर पता नहीं होता कि हज कमेटी के ओर आगए बहु कहां से आगए ओर जो फाइल मानने मुखे मंत्री जी हज कमेटी के अंदर अपॉइंट करने के लिए लोगों को भेजी थी उससे अलग ओर आजाते हैं एकदम उसके अंदर दो नाम तो दिली के MLS के होते हैं मुस्लिम MLS के क्योंकि जोके उन्हें डाल ले ही थे वो तो डले ही थे उसके अलावा चार नाम उसमें से अचानक है तो वो दिली का LG है और वो किसी पार्टी का LG नहीं है अचानक हमारे माने सांसर साथ उसमें से संजे सिंग जी का शायद नाम था उसे हटा दिया जाता है इसके अलावा जो और मेंबरान है उनका नाम अचानक बदल दिया जाता है और उस दिन एक बात और सामने आती है ए के साथ साथ Congress Party अपने आपको secular party कहती है आप सब लोग जानते हैं मेरे सारे गुदायक साती बैटे अपने आपको एक बहुत ही अच्छी party बताती है काम करने अचानक पता लगता है कि वो हाउस से walk out कर गए सब क्यों कर गए भी ये पता नहीं था किसी को कि क्यों walk out कर रहे हो ल लेकिन जब order आते हैं हज कमेटी के तो उसमें देखा जाता है कि एक पार्शब को उसमें से member बना दिया गया है जिसने अभी तक शपत भी नहीं लिए तो फिर समझ में आता है कि वही इसलिए walk out किया गया है और इसके अलावा दो members और बना दिये जाते हैं जिसमें एक member ऐसा होता है जो कि Muslim scholar होना चाहिए और एक member ऐसा होता है जो Muslim किसी संस्ता से चोड़ा होना चाहिए और वो सारे के सारे और ये जो committees बनने का काम है या किसी को भी appointment करने का काम है दिल्ली government का काम है दिल्ली की जनता ने चुन के भेज पिछले जबसे दिल्ली गॉर्मेंट बनी है जबसे बनी है दिल्ली गॉर्मेंट शाहर 1993 से जबसे आज तक किसी भी चेरमें का और मेंबर्स का जो अपाइंटमेंट होता है वो मानने मुखे मंतरी जी फाइल भेजते हैं और एल जी साहब उसे अपरूफ करते लेकिन ये अचानक ये लोग कहां से आगे क्यों नाम चेंज करें बताना चाहिए क्या जो नाम मानने मुखे मंतरी जी ने भेजे थे क्या वो नाम सही नहीं थे क्या क्यों काईट दिये उन्होंने मेरी आपके माध्यम से और पूरी दिल्ली की अवाम की तरफ से मेरी LG साफ से अपील है दर्खास्त है कि ये जो अनकोस्टिटुशनल तरीके से उन्होंने हज कमेटी को बनाने का काम करा है मेंबर्स को डालने का काम करा है उन्हें अपने नेजने को वापस लेना चाहिए और उन्हें जो बाने मुख्यमंत्री जी ने जो नाम भेजेते हैं उन्हें रिकमेंड करने चाहिए और दिल्ली सरकार के साथ मिलकर काम करना चाहिए दिल्ली के लोगों के लिए काम करना चाहिए ना कि किसी पर्टी सिनमा नमान तो लाजे शुक्रिए अपने मुझे इस मुद्दे पर जो एहम मुद्दा है उस पर बोलने की इजाज़त दी अभी MCD का इलेक्शन हुआ और इस MCD के इलेक्शन में आम आदमी पार्टी को 134 सीट मिली और BJP को 104 पिलस 9 113 सीट मिली कोंग्रेस और BJP हमेशा से ये एक दूसरे के भाई बहन और सपोर्टर है आज अगर नरिंदर मोदी जी देश के परधान मंतरी है अमिशा जी अगर यहां के होम मिनिस्टर है ये सिर्फ कांग्रेस की देन है अगर 2002 के दंगो में अमिशा जी को और नरिंदर मोदी जी को कोंग्रेस ने उनके के की सजा दे दी होती तो आज ना तो नरिंदर मोदी परधान मंतरी होते ना अमिशा होम मिनिस्टर होते ना आज RSS इस मुलक में भाजपो को रूल करा रही होती और यह आज आरहन आरहन दूसरा क्या कर रही है के आज RSS से बड़े नरिंदर मोदी जी हो गएं तो अब नरिंदर मोदी जी को गराने के लिए RSS अब जो है रहुल गांदी को सपोर्ट कर रही है यात्रा के अंदर और ये मैं तज्दीक के साथ कह रहा हूँ आप पता कर लें दो लोग है एक तो विचारे भोले भाले मुसल्मान उनको ये बहका लेते हैं जैसे दिल्ली के अंदर ओखला में सिलमपुर में मुस्तवबाद में वहां भोले भाले मुसल्मानों को इन्होंने बहकाया और वोट हासिल करके नो सीटे जीत करके आ गए और ये नो की नो सीटे अब ये भाजपा की सीट हैं क्योंकि इन्होंने जब ये छे तारिक को शपत लेनी थी और मेर का इलक्शन होना था तो उससे एक दिन पहले जो कॉंग्रेस के मले रहे हैं एक से मले सिलमपुर से मतीन चोधरी उसका एक बयान आया कि कॉंग्रेस के नो के नो पारशद हास से बाइकॉट करें गया और उन्मने ऐसा किया भी क्योंकि इनके बाइकॉट करने से फायधा किसको रहा है समझने की जरूँरत है कि जैसे सेंटरल जोन है सेंटरल जोन 뉴스 के अंदर ये हास से तो लेकिन जोन के अंदर जो कमेटी है स्टेंडिंग कमेटी में ये बीजेपी को सपोर्ट करेंगे जैसे सेंटर जोन है सेंटर जोन के अंदर तेहरा पारशद हमारे है दस पारशद बीजेपी के हैं दो इन्होंने नॉमिनेट कर दिये दो पार्षद कांग्रेस के हैं जो दोनों उखला से हैं और ये दोनों वहां राजपाल से बाकाइदा इनकी सेटिंग होई किसी ने कहा कि इन्होंने पचास अजार रुपे लिए इन्होंने पचास लाक रुपे लिए पचास लाक नहीं लिए इन्होंने एक एक करोड रुप्या लिया और मैं राजपाल को जानता हूँ राजपाल को ये सपोर्ट करनी है इनको वहाँ और उसे वहाँ जिताना है यहाँ पर बाइक ओट करेंगे तो फाइदा किसको होगा वाक आउट करेंगे तो फायदा किसको होगा भाचपा को वहाँ स्टेंडिंग कमेटी में बाकाइदा ये वोट करेंगे और ये भोली भाले मुसल्मान बिचारे भूल गए कि ये वही कॉंग्रेसी हैं जिन्होंने मुरादबाद इदगा के अंदर मुसल्मानों को गतल याम कराया था जिन्होंने मल्याना के अंदर मुसल्मानों को गतल याम कराया था जिन्होंने हाशिमपुरा के अंदर गतल याम कराया था जिन्होंने बटलावस एंकाउंटर कराया था जिन्होंने भागलपुर के अंदर قتل عام कराया तो इन दोनों की हिस्ट्रिय जैसी रही है वो उदर قتل عام करते हैं या उन्हें बचाते हैं या इदर قتل عام करते हैं या उन्हें बचाते हैं तो ये एक दूसरे के बहन भाई हैं और इसी को सपोर्ट करने के लिए कॉंग्रेस ने हमें जो है वक आउट करने का फैसला लिया और वहां पर सपोर्ट करने का फैसला लिया अब हम मैं पूछना चाहता हूँ यह कहते हैं कि हमें आम आदमी पार्टी के खिलाफ वोट दिया आम आदमी पार्टी के खिलाफ वोट नहीं दिया आपने बिचारे को भ मासूम, मल्याना के अंदर गतलियाम कराया था मेने अभी एक साफ थे केले लिए साफ, हम तो आपसे नाराज है मैंने रहें कि पी क्यूं नाराज है कि साफ दिल्ली दंग और मरकज की वैसे नाराज है मैंने लिए टेलो जी आपकी राफ ठीक है मैं माल लेता हूँ लेकिन आप मुझे ये बताओ के पंजाब के अंदर हमारी सरकार है पंजाब में लुध्याने के अंदर या मलेर कोटले के अंदर एदगा के अंदर नमास पढ़ते हुए मुसल्मानों को अगर हम गतल आम कर दे तो आप में माफ करोगे किसाब हम माफ नहीं करेंगे तो फिर मैंने का ये बताओ कि जब एदगा मुरादाबाद एदगा के अंदर कौंग्रेस की हकूमत थी और वहाँ पीएसी ने मुसल्मानों का गतल आम किया था वहां से लहाशे भी उठा कर नहीं आ पाएते तो आपने उनको माफ कैसे कर दिया क किलने के साब हमसे तो गलती हो गई अब गलती का खम्याजा मैंने का ये कर रहे हो आपने बीजेपी जो आपके तमाम बिजनसमेन को जेलों के अंदर डाल रही है एडी छोड़ रखी है उल्माओं के जेलों के अंदर डाल रखी है जो C.A.N.R.C. में बिचारे मासूम बच खाए तो जितने भी दिल-Handustan के अंदर मुसल्मान बिजनसमेन है या आलिम है या मुसलिम लिडर्शिप है उन सबको भाई B.J.P. खत्म कर रही है और उसमें कौंगरेस उनको कहीं न कहीं सपोर्ट कर रही है। कौंगरेस आवाज नहीं उठाती सिब मुसल्मानों को हमार खिलाब बढ़काती है के हम ने तो ऐसा कोई काम किया ही नी आज वह एक कहते है के थभाब आम आदमी पार्टी को हम वोट नहीं डालेंगे हाउस के अंदर हम ने क्या नुखसान पहुचाया हमने तो ऐसा कोई काम नी किया जो गिसी इस की फ़ी इंसानियत के खिलाफ हो ना श मुसल्मान के लिए कोई खिलाफ कोई काम किया ना मने किसी हिंदू के लिए काम किया ना किसी सिख के लिए खिलाफ काम किया आम आदमी पार्टी ने तो सब के लिए काम किया चाहे वो मुसल्मान हो चाहे वो सिख हो चाहे वो हिंदू हो अगर हम हिलाज दे रहें तो सब को हिल दोनों लोग जो हमें आपस में मिलकर के एक दूसरे को सपोर्ट करके सिर्फ इनका मकसद है कहीं न कहीं आम आदमी पार्टी को नुकसान पहुचाएता है और कॉंग्रेस का तो एजंडा है कि बीजेपी जीट जाए बीजेपी की सरकार बन जाए लेकिन कॉंग्रेस भी आम आ सीवी में केस चला मुझे गर िफ्तार कर लिया अब एडी में चला गया तो आज वद्पोर्ट को खत्म कर दिया और भाटपा ने खत्म किया कंप्लेण कों करता है कंप्लेण करते हैं परवेज हाश्मी कंप्लेण milk करते हैं चोधरी शरीफ जो ये कंग्रेस ही है मत सेलरी देने वाला कोई नहीं है सिगनेचर करने वाला कोई नहीं है उसका जो है सीओ को प्रेशर कर रखा उसने LG ने किसी भी कीमत पर अगर तुमने साइन कर दिया किसी भी चेक पर तो मैं छोड़ूँगा नहीं मैं फाइले कंप्लीट नहीं हो रही बोर्ड मीटिंग करने के लिए मैं बोर्ड मीटिंग बुलाता हूँ तो बोर्ड मीटिंग के लिए जो है बोर्ड मिंबर्स को बुला लेते हैं एसी भी खतम कर देता है उन्हें बुलाते हैं डाटते हैं कि बोर्ड में नहीं जाओगे तो इदारों को खत्म कर रहा है ऐसे यह जो है नॉमिनेटिड मिम्बर सिर्प इसलिए चुने जाते हैं ज्यादा जैसे साथ मिम्बर हैं वक बोर्ड के अंदर तीन nominated हैं चार elected है अब पहला नंबर क्या है कि आज इन्होंने हचक्मेटी खत्म की अगली बार ये वकबोर्ट को खत्म करेंगे उसके बार minority commission को खत्म करेंगे पिर तुमाम मंडियों को खत्म करेंगे आए सरकार की चीज़े हैं सरकार की eyes इंस सरकार चलाती हैं इन सब Pictures के department है सरकार की जवाब देए, चाए वो वगबोर्ड हो, चाए वो मंडिया हो, चाए वो हच कमेटी हो, चाए वो माइनोटि कमीशन हो, यह सब को तारगेट किया जा रहा है एक एक करके, और यह सिर्फ इसमें Congress इनको support कर रही है, तो मैं यह तो दलीतों के दुश्मन हैं, यह तो मुसल्मानों के दुश्मन हैं, यह तो OBC के दुश्मन हैं, यह तो हरे एक उनसान के दुश्मन है, जो सेकुलर है, तो इन भाजपाईयों को क्यों सपोर्ट कर रहे हैं, आपके वाकाउट करने सब इनी को सपोर्ट किया जा रहा है, आपको अगर आप इनको वोट दोगे तो भी नी को सपोर्ट करेंगे, तो आम आदमी पार्टी 134 सीटे जीत कर आई है, अगर 9 और मिल जाएगी तो हम पूरी ताकत के साथ दिल्ली को चलाएंगे, सपोर्ट करेंगे, शुक्रिया इनी बातों के साथ, मैं अपनी बात को खत्म बहुत बहुत धन्यवास